विद्यार्थियों के लिए सूर्य और चंद्र स्वर की साधना किस प्रकार से लाभकारी हो सकती है? घर में लड़ाई झगड़ा होता है, कलह होती है, तो क्या किया जाए? अगर ओम नमः शिवाय, जय श्री रामचंद्र। आज के लेक्चर में हम जानेंगे, खोजेंगे चंद्र स्वर के रहस्यों को। चंद्र स्वर किस प्रकार से हमारे जीवन पर प्रभाव डालता है, हमारे शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक पक्ष को किस प्रकार से प्रभावित करता है। और चंद्र की महत्ता आप इसी बात से समझ सकते हैं कि भगवान शिव के मस्तक पर विराजमान यह चंद्र, जो कि सूर्य और पृथ्वी के बीच में है, यही चंद्र कारक है चंद्र ग्रहण होने का और सूर्य ग्रहण होने का। और यदि आप थोड़ा बहुत उपवास का अनुभव रखते हैं तो यह जान पाएंगे कि अमावस्या के दिन उपवास करने का लाभ अत्यधिक मिलता है। यह तो सब बाहर के लाभ हैं, लेकिन हम चर्चा करेंगे भीतर के लाभ, जो कि आपके आध्यात्मिक उत्थान के लिए, आपकी आध्यात्मिक उन्नति के लिए बहुत ही लाभकारी और सहायक होंगे। चंद्र जो कि सूर्य के विपरीत, बिल्कुल ही विपरीत, ठंडक और शांति का प्रतीक है। यदि आप प्रेम और करुणा को अपने जीवन में धारण करना चाहते हैं तो आपको चंद्र की साधना करनी होगी। आपको चंद्रदेव का आह्वान करना होगा। और आह्वान यह किसी मंदिर में जाकर नहीं, किसी अनुष्ठान को करके नहीं, यह अनुष्ठान होगा अपने भीतर जाकर। सूर्य और चंद्र के बीच में बैलेंस बनाकर, तब आप सूर्य और चंद्र के बैलेंस बनने के बाद जिस प्रकार से शारीरिक और मानसिक और आध्यात्मिक लाभ को ले पाएंगे, वैसा कभी आपने अनुभव किया नहीं होगा। तो आज मैं कुछ कार्यों की चर्चा करूंगा आपके साथ। विद्यार्थियों के लिए सूर्य और चंद्र स्वर की साधना किस प्रकार से लाभकारी हो सकती है, जो कि आपको चंद्र स्वर के उदय होने के समय करने चाहिए और आपको अत्यंत ही लाभ मिलेगा। और इसके साथ साथ आज हम इस बात पर भी चर्चा करेंगे कि दोनों स्वर एक साथ खुले होने पर कौन-कौन से कार्य करने चाहिए। पिछले लेक्चर में हमने चर्चा की थी सूर्य स्वर पर।
आज हम चर्चा करेंगे चंद्र स्वर और दोनों स्वर जब एक साथ खुले हों, अर्थात जब सुषुम्ना नाड़ी हमारी जागृत हो, तब कौन-कौन से कार्यों का लाभ हमें अत्यधिक होगा। यदि आप किसी लंबी यात्रा पर जाते हैं, किसी मित्र से मिलने जाते हैं, किसी ऐसे व्यक्ति से मिलने जाते हैं जो आप, जिसको आप बहुत पसंद करते हैं, जिसके साथ प्रेम का संबंध है, किसी बीमार व्यक्ति को अस्पताल में या उसके घर में मिलने जाते हैं, तब आप चंद्र स्वर के जागृत होने पर जाएं तो आप संपूर्ण रूप से आध्यात्मिक लाभ ले सकते हैं। लंबी यात्रा अर्थात जिस यात्रा में आप एक दिन से अधिक घर से बाहर रहें, चार पाँच घंटे जाने में लगते हैं कहीं, फिर आप रात को बाहर रुकते हैं, फिर वापस आते हैं, तो ऐसी दशा में चंद्र स्वर का जागृत होना आवश्यक है। और छोटी यात्रा अर्थात एक दिन में जो यात्रा पूरी हो जाती है, आप सुबह जाते हैं शाम को वापस आ जाते हैं, एक दो घंटे की जर्नी होती है, उसमें सूर्य स्वर का जागृत होना लाभकारी है। यदि आप किसी को गिफ्ट देते हैं, कुछ उपहार देते हैं, तो चंद्र स्वर के जागृति में आप उपहार देंगे तो आपको अधिक लाभ मिलेगा, आपके संबंध और घनिष्ठ होंगे। इस प्रकार से जब भी आप गुरु के समक्ष बैठें अपने आप को समर्पित करने के लिए, जब आप पढ़ाई करने के लिए बैठें, स्पेशली स्टूडेंट्स के लिए, विद्यार्थियों के लिए सूर्य और चंद्र स्वर की साधना किस प्रकार से लाभकारी हो सकती है। जब भी विद्यार्थी पढ़ाई के लिए बैठें तो यह निश्चित करें कि चंद्र स्वर जागृत है, तो अधिक से अधिक लाभ मिलेगा। जो मित्र प्रोफेशन से डॉक्टर हैं, जो प्रोफेशन से टीचर हैं, अपना कार्य करते समय जब उनका चंद्र स्वर जागृत होगा तो वो परफॉर्मेंस अपनी अच्छे से दे पाएंगे। और जो मित्र मेहनत का काम करते हैं, शारीरिक परिश्रम जिनका ज़्यादा है, जो कठिन परिश्रम करते हैं, वो अपना कार्य प्रारंभ करने से पहले ये निश्चित करें कि सूर्य स्वर जागृत है। लेकिन जो म्यूजिशियन है, संगीतज्ञ, पेंटर हैं जो लोग, और जो लोग कविता लिखते हैं, कहानी लिखते हैं, ये लोग यह निश्चित करें कि चंद्र स्वर जागृत है और तब अपना कार्य शुरू करें, आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। जो लोग कपड़ा बनाते हैं, कपड़ा बनाने का काम करते हैं, कपड़ा डिज़ाइन करते हैं, कपड़े की सिलाई करते हैं, वो चंद्र स्वर के जागृत होने पर अपने कार्य को शुरू करेंगे तो अधिक लाभ मिल पाएगा। आमतौर पर चंद्र और सूर्य स्वर 90 मिनट में परिवर्तित हो जाते हैं स्वतः ही, लेकिन यदि आपने कुछ कार्य करना है तो 90 मिनट की प्रतीक्षा ना हो पाएगी। तो इसके लिए मैंने आपको पिछले वीडियो में मैंने रिकॉर्ड जब किया था तो आपको बताया था कि किस प्रकार से आप अप-, अपने स्वर को परिवर्तित कर सकते हैं, कैसे स्वर को बदल सकते हैं, तो आप उसको देख सकते हैं। कुछ मित्रों ने यह भी प्रश्न किया है कि घर में लड़ाई झगड़ा होता है, कलह होती है, तो क्या किया जाए? अगर योग, प्राणायाम या swar vigyan की सहायता से कुछ हो सकता है, तो उनके लिए भी एक, एक टेक्निक बता देता हूँ। जो व्यक्ति आपके ऊपर गुस्सा कर रहा है, आपके ऊपर क्रोध दिखा रहा है, आमने सामने आप बैठ के बात कर रहे हैं, तो अपना स्वर जांच लें, कौन सा स्वर चल रहा है। अगर आपका बायां स्वर जागृत है तो उस व्यक्ति की बाईं तरफ जाके बैठ जाएं। अगर आपका दायां स्वर जागृत है तो उस व्यक्ति की दाईं तरफ जाके बैठ जाएं। कुछ ही सेकंडों में आप महसूस करेंगे कि वो व्यक्ति शांत हो जाएगा। यदि आप किसी धार्मिक कार्य को करने के लिए जा रहे हैं, मंदिर में जा रहे हैं, तीर्थ में जा रहे हैं, दान दक्षिणा देने कुछ जा रहे हैं, गुरु से मिलने जा रहे हैं और योगाभ्यास के लिए जा रहे हैं, ध्यान के लिए जा रहे हैं और पूजा पाठ के लिए, भजन कीर्तन के लिए, तो आप यह निश्चित कर लें कि दोनों स्वर आपके जागृत हों। अनेक लोगों ने ऐसी शंका की है कि बहुत वर्षों से धार्मिक कार्य करते हैं, घर में सब धार्मिक प्रवृत्ति के लोग हैं, निरंतर धार्मिक तीर्थ स्थलों पर भी जाना होता है, कोई बुरा काम भी नहीं करते और तब भी कोई धार्मिक लाभ नहीं मिलता, कोई फल नहीं मिल रहा उसका। महामृत्युंजय का जाप करते हैं, बीमार पड़े हैं बिस्तर पे, दान पुण्य खूब करते हैं कुछ, लेकिन उसका लाभ नहीं मिल रहा। तो आपको यह रहस्य समझना होगा कि जिस क्षण में आपने यह कार्य को किया उस समय आपका सूर्य या चंद्र एक्टिव था, एक स्वर आपका एक्टिव था केवल। यह सब कार्य हैं जब दोनों स्वर आपके जागृत हों। गुरु से अभी मैंने बोला कि शिक्षा ग्रहण करें तो चंद्र स्वर चले, लेकिन जब गुरु से मिलने जाएं, गुरु का अभिवादन करने जाएं, तो आपके दोनों स्वर जागृत हों, जिससे कि आप गुरु के प्रसाद को, आशीर्वाद को ग्रहण कर पाएंगे। तो दोनों बातों में कंफ्यूज ना होना। और कोई भी इम्पोर्टेंट डिसीजन आपने नहीं लेना जब आपके दोनों स्वर चल रहे हों। आपने प्रतीक्षा करनी है, वेट करनी है। कोई ऐसा डिसीजन जिसके करने से आपको पैसे का लाभ होगा या हानि होगी, अभी ना लें, रुक जाएं। जब दोनों स्वर जागृत हैं तब ना लें। कार्य के अनुसार यह परीक्षण करें कि इस कार्य में स्वर की, किस स्वर की आवश्यकता है, उसी प्रकार निश्चित लेंगे। और यदि कोई छोटा बिजनेस कर रहे हैं, शॉर्ट टर्म रिलेशनशिप जिसके साथ है, जैसे एक दुकान से सामान लेने गए और आपको पता है सिर्फ अभी एक दो घंटे का काम है यहाँ पे, उसके बाद कभी पता नहीं मिलना हो दोबारा भी ना हो, इस दुकान पे कभी आना भी हो कि ना हो, तो आप सूर्य स्वर के चलने पर जब जाएंगे तो आपका लाभ अधिक होगा। और यदि आप किसी के साथ बिजनेस पार्टनरशिप करना चाहते हैं या किसी को प्रपोजल देना चाहते हैं या प्रेजेंटेशन देना चाहते हैं अपनी, देखो मैं प्रपोजल लेके आया हूँ, चलो मिल बैठ के दोनों व्यापार करते हैं दोनों मिलके, तब आपका चंद्र स्वर जागृत होगा तो आपको उसका अधिक लाभ होगा, आपकी लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप अच्छी बन पाएगी उस व्यक्ति के साथ। लेकिन यहाँ एक बात जान लेने की है कि मैंने पहले कहा था कि जिसके ऊपर आपने प्रभाव डालना हो, जिसके ऊपर जीतना हो, तो सूर्य स्वर जागृत होना चाहिए। लेकिन यहाँ हमने लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बनानी है, दोनों ही बातें बिल्कुल अलग हैं। अगर रिलेशनशिप जिसके साथ बनानी है उसके ऊपर ही जीत जाएंगे तो दूसरा व्यक्ति दब जाएगा, तो रिलेशनशिप बन नहीं पाएगी। पार्टनर तो वो होता है जो बराबर के हों, जो तो एक साथ होना जो, तो वहाँ चंद्र स्वर आपकी सहायता करेंगे। तो वहाँ आप यह निश्चित करें कि सूर्य स्वर आपका जागृत है तो आप ज़्यादा पावरफुल हो जाएंगे, तो सामने वाला व्यक्ति आपके बैलेंस में नहीं आ पाएगा, तो पार्टनरशिप ज़्यादा वो चल नहीं पाएगी। और यदि किसी को पैसे दे रहे हैं आप, जैसे आपकी इच्छा नहीं पैसे देने की लेकिन देने पड़ रहे हैं, क्या करें, जैसे कभी किसी को रिश्वत देनी पड़ती है ना किसी काम करने के लिए, और जैसे डॉक्टर के पास जाते हैं, लंबा इलाज चल रहा है किसी बीमारी का, बार बार जाना पड़ रहा है, हर बार जाते हैं, पैसे दे के आ जाते हैं बहुत सारे। वकील के पास जाते हैं, कोई केस चल रहा है, सुनवाई नहीं हो रही, कुछ रिजल्ट नहीं आ रहा निकल के, बार बार जाते हैं, पैसे दे के आ जाते हैं। तो इसके लिए यह जांच लें कौन सा स्वर आपका जागृत है। जैसे ही आप पैसे देने लगे तो पूरी शक्ति से उसी स्वर से श्वास को बाहर निकाल दें। आप यकीन मानें कि वो अंतिम बार आप उस व्यक्ति को पैसे देंगे, दोबारा आपको वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं होगी, या वो डॉक्टर हो या वो वकील हो। और कुछ मित्रों ने इन्वेस्टमेंट के बारे और ये क्या कहते हैं इसको, जो बेटिंग करते हैं स्पोर्ट्स में या कैसीनो में जो पैसे लगाते हैं या ताश खेलते हैं, जुआ खेलते हैं, उसके बारे में भी पूछा है। और क्रिकेट के मैचों में भी पूछा है कि पैसा लगाएं तो कैसे उस पर पैसा और बनाया जाए अधिक। सूर्य उदय के समय आपका जो स्वर था उसी स्वर में वो स्वर दोनों एक होने चाहिए। सूर्य उदय के समय जो आपका स्वर था और अब जब आप दाव लगा रहे हैं, दोनों स्वरों के एक होने पर आपकी लाभ होना निश्चित है। समझ लिए? तो आपको यह जांचना होगा कि जब आप जगह आपने स्वर की जांच करनी है, लगभग लगभग वही समय जो सूर्योदय का समय है, और उसी स्वर के जागृत अभी होने पर जब आप पैसे लगा रहे हैं बैटिंग में, कैसीनो में या कहीं किसी और गेम में, तो दोनों स्वर एक जैसे हैं तो आपका लाभ होना वहाँ निश्चित है। और यह भी विशेष बात रूप से इस बात का ध्यान रखें, यह विद्या आपके शारीरिक और आध्यात्मिक उत्थान के लिए है। किसी दूसरे व्यक्ति पर इसका गलत प्रयोग ना करें, क्योंकि ऐसा करने पर सूर्य और चंद्र आपका ही नाश करने लगेंगे।
जब जब आप इस विद्या को दूसरों की भलाई के लिए, अच्छे के लिए प्रयोग करेंगे, सूर्य और चंद्र का आशीर्वाद आप पर बरसता रहेगा। लेकिन जब जब आप यह प्रयास करेंगे कि दूसरे को नुकसान पहुंचा दूं और नुकसान पहुंचा दूं, तब तक आपका नुकसान होता जाएगा। और यदि किसी व्यक्ति से आप अपने संबंध अच्छे करना चाहते हैं, अभी आपसे आपसे थोड़ी बहुत पहचान हुई, आप चाहते हैं संबंध और ज़्यादा अच्छे हो जाएं, तो उस व्यक्ति को कुछ गिफ्ट देते समय अपना स्वर जांच लें। जो स्वर आपका जागृत है उसी हाथ से उस गिफ्ट को दें, आपके संबंध घनिष्ठ होंगे। और यदि कोई लड़का घर से चल रहा है लड़की देखने के लिए शादी के उद्देश्य से, या कोई लड़की घर से चल रही है लड़के को देखने के लिए शादी करने के उद्देश्य से, जो स्वर आपका चल रहा है उस पैर को पहले घर से बाहर रखें, आपको सफलता की संभावना अत्यधिक होगी। घर के बाकी सदस्यों पर यह नियम लागू नहीं होता, लेकिन जो मुख्य व्यक्ति है, वो लड़का या लड़की जो अपना संबंध बनाने जा रहा है, वह यह निश्चित कर ले कि कौन सा स्वर मेरा जागृत है, उसी पैर को पहले घर से बाहर रखें और आप सफल हो जाएंगे। तो आज इसी के साथ इस लेक्चर को ख़त्म करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा प्रकृति में रहें। आज मैं इस जंगल में आया हूँ और ये वीडियो रिकॉर्ड कर लिया यहाँ पे, थोड़ा मेरे को अच्छा लगा। घर से बाहर निकलें, सूर्य की रोशनी लें ज़्यादा से ज़्यादा और अपने आप को स्वस्थ रखें। धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।